हेलो दोस्तों, वेलकम ऑल। दोस्तों MPNHM Staff Nurse का आपका एग्ज़ाम थर्टी फर्स्ट जुलाई को हुआ, उसका हम सेकंड शिफ्ट का पेपर सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि जो थर्टी परसेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये सेक्शन नया इंट्रोड्यूस हुआ है फ्रॉम दिस ईयर ओनली, इसी साल से इंट्रोड्यूस हुआ है, जिसमें आपका current affair, reasoning and general knowledge के क्वेश्चंस आए हैं दोस्तों। तो मैं आपको कैसे सॉल्व करना है वो बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि दोस्तों आगे की एग्जाम में एक बार आपने जो क्वेश्चंस एग्जाम में अटैम्प्ट किए उन्हें सॉल्व करना सीख जाएंगे, ट्रिक पता चल जाएगी, तो आगे की एग्जाम में आपको मदद मिल जाएगी दोस्तों। तो इस वीडियो को लास्ट तक देख लें एंड यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें दोस्तों, तो क्योंकि आगे की जो भी अपडेट है उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाएगा। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों स्टाफ नर्स का सेकंड शिफ्ट का एग्जाम है। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, रीजनिंग का जो क्वेश्चन आया था, if the seventh person from the front in the queue is the tenth person from the behind, मतलब आगे से यदि वो कौन सा है, सेवन्थ पोजीशन पे है, तो one two three four five six seven, तो ये जो है दोस्तों ये आगे से सेवन्थ पोजीशन हो गई। अब उन्होंने बोला है यही पोजीशन यदि पीछे से लूँ तो मेरे पास टेंथ पोजीशन आएगी, मतलब पीछे नौ कैंडिडेट्स रहेंगे और ये जो होगी टेंथ पोजीशन होगी पीछे से, ठीक है। तो कितने कैंडिडेट्स हो गए दोस्तों, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, तो सिक्सटीन हमारा आंसर हो जाएगा। तो टोटल कैंडिडेट्स कितने हो गए, सिक्सटीन। तो दोस्तों यदि इस तरह के क्वेश्चन आप ड्रॉ करके सॉल्व करेंगे तो within twenty to thirty second में आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आगे से सेवन्थ और पीछे से टेंथ पोजीशन, तो नाइन कैंडिडेट्स रह गए और टेंथ पोजीशन वो हो जाएगी। तो नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, तो सोलह कैंडिडेट्स है, उससे मेरा आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। उन्होंने दिया एक सीरीज दी हुई है एंड कहा है कि इस सेट में नेक्स्ट नंबर कौन सा होगा। तो अब देखो दोस्तों, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो थोड़ा सा लॉजिकली ये सोचना है कि कुछ ना कुछ रिलेशन होगा। तो अब देखिए फाइव ट्वेंटी फाइव, अब इसके डिजिट्स को ऐड करो, five plus two plus five कितना हो गया दोस्तों, ट्वेल्व, ठीक है। ऐसे ही eight hundred thirteen, eight hundred thirteen, इसके डिजिट्स को ऐड करो, eight plus one plus three कितना हुआ, ट्वेल्व। ऐसे ही सेवन हंड्रेड फोर्टीन के डिजिट्स को ऐड करो, seven plus one plus four तो कितना हो गया, ट्वेल्व, ठीक है। तो सारे सारे नंबर्स के डिजिट्स को ऐड ऐड कर रहा हूँ तो मेरे पास ट्वेल्व आ रहा है। तो अब देखो, देखो दोस्तों ऑप्शन में कौन से कौन से नंबर के डिजिट्स को ऐड करने पे ट्वेल्व आता है, तो, तो यहाँ पे ऐड करते हैं three plus five plus three, तो ये कितना हो जाएगा, सिक्स फोर फाइव इलेवन, तो यहाँ ट्वेल्व आ रहा है क्या, नहीं। अब यहाँ पे देते हैं six plus zero plus six, तो ये ट्वेल्व आ गया, तो सिक्स जीरो सिक्स हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो इस तरीके से जब भी ऐसे थोड़ा सा नंबर्स गेम होता है थोड़ा सा, तो इसमें हमको लॉजिक ये लगाना है, या तो डिजिट्स का सम होगा, या डिजिट्स का डिफरेंस होगा, या डिजिट्स को मल्टीप्लाई करने पे कुछ आ रहा होगा, तो इस तरीके से हम लॉजिकली सोच सकते हैं। तो आपका आंसर बीस से तीस सेकंड में आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, जो जैसे हमने रिवाइज किया था, क्या रिवाइज किया था हमने, हमने रिविजन किया था कि ब्लड रिलेशन से आपसे क्वेश्चन आएंगे, तो वही क्वेश्चन आ गया है। अब उन्होंने बोला है इन अ फैमिली, एक परिवार में mister Prakash has a wife, mister Prakash की एक वाइफ है, ठीक है, ये प्रकाश है, ये उनकी वाइफ है। अब आगे देके रखा है and and his two married brother, और उसके क्या है दो, उसके क्या है दो भाई है, और वो भाई क्या है मैरिड है। तो हमने बोला ये ब्रदर वन और ये ब्रदर टू, और ये दोनों भाई क्या है मैरिड है, तो ये ब्रदर वन की वाइफ, ये ब्रदर टू की वाइफ, ठीक है। अब आगे बोला है who one has two children and another has none, तो ब्रदर किसी एक भाई के दो बच्चे हैं और किसी एक भाई के ज़ीरो बच्चे हैं, एक भी बच्चे नहीं हैं। तो बोला है परिवार में कितने कैंडिडेट्स हैं, परिवार में कितने लोग हैं टोटल। तो दोस्तों मिस्टर प्रकाश, उनकी वाइफ दो, उनका उनके दो भाई एंड उनकी दो वाइफ्स, भाइयों की पत्नियां, तो एक दो तीन चार पाँच छः, और एक भाई के दो बच्चे, और छः और दो आठ, तो टोटल कितने हो गए, आठ कैंडिडेट्स हो गए। देखो ये वन मिस्टर प्रकाश की वाइफ, मिस्टर प्रकाश दो, मिस्टर प्रकाश का एक भाई तीन, मिस्टर प्रकाश की भाई की वाइफ चार, मिस्टर प्रकाश का दूसरा वाइफ पाँच, मिस्टर प्रकाश का दूसरे वाइफ की बीबी छः, एंड मिस्टर प्रकाश के एक भाई के दो बच्चे आठ, टोटल आठ लोग हो गए। तो हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, एट मेंबर्स। तो दोस्तों थोड़ा सा मैंने आपको बोला था, आप एग्जाम देने जा रहे थे तब भी मैंने बोला था, यदि क्वेश्चन को लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, लाइन बाय लाइन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, उसमें लॉजिक ढूंढेंगे, तो क्वेश्चन इजीली आपका सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। तो स्टार्ट करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे दिया है सेम आपका रैंक वाला क्वेश्चन फिर से आ गया। देखो कैसे आ गया रैंक वाला क्वेश्चन। तो यहाँ देखते हैं दोस्तों, Kavi ranked, Kavi ranked ninth from the top, ठीक है, टॉप से कौन सी रैंक है, नाइन, तो one two three four five six seven eight nine, यहाँ कवि है नाइन्थ रैंक फ्रॉम टॉप इधर से। अब बोल रहा है thirty eighth rank from bottom, तो थर्टी एट्थ रैंक मतलब थर्टी सेवन लोग यहाँ रह जाएंगे पीछे, और उसके बाद इधर से थर्टी एट्थ रैंक क्या है बॉटम से, थर्टी एट अब पूछा है टोटल कितने स्टूडेंट है, देखो thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one, forty two, forty three, forty four, forty five and forty six. तो टोटल कितने बच्चे हो गए दोस्तों, देखो हमारा आंसर करेक्ट आ गया फोर्टी सिक्स। यदि लाइन बाय लाइन लॉजिकली आप क्वेश्चन करेंगे तो कम समय में एकदम करेक्ट आंसर आएगा। तो आपको अब समझ में आया होगा कि किस तरह से इस, इन क्वेश्चंस को हमें अटेम्प्ट करना था ताकि हमारा समय भी बच जाता और क्वेश्चन भी गलत नहीं होता। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, नेक्स्ट दिया है find the missing number in the series. ठीक है, अब इस श्रृंखला में हमको मिसिंग नंबर ढूंढना है दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पे श्रृंखला है one zero three two five four और ये नंबर ढूंढना है। देखना आप, वन से ज़ीरो मतलब माइनस वन हो रहा है, ज़ीरो से थ्री प्लस थ्री हो रहा है, ठीक, थ्री से टू माइनस वन हो रहा है, फिर टू से फाइव प्लस थ्री हो रहा है, मतलब एक बार माइनस हो रहा है माइनस वन और एक बार प्लस थ्री हो रहा है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, माइनस वन, तो अब आगे क्या होगा, plus three, four plus three seven, हमारा आंसर आ गया। कुछ करना ही नहीं है, लॉजिक ढूंढना है सेकंड्स में और उसका आंसर टिक लगाना है दोस्तों, बहुत ईजी है। ठीक है, तो ये हमारा आंसर सेवन आ गया। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, who is the prime minister of Canada. ये आपका जीके का क्वेश्चन था, तो कनाडा का प्राइम मिनिस्टर है जस्टिन ट्रूडियो। जस्टिन ट्रूडियो जो है वो कनाडा के प्राइम मिनिस्टर है। नेक्स्ट है world environment day is observed on. World environment day कब मनाया जाता है? वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पाँच जून को मनाया जाता है। ये हमने डिस्कस कर चुके हैं हमारे वीडियोस में, मैंने डेट्स का एक वीडियो डाला था, उसी से एक क्वेश्चन आ गया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है दोस्तों, एक और ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। ब्लड रिलेशन का बहुत इजी क्वेश्चन आया है ये। बोला A is the father of B, A जो है वो बी का फादर है, बी एंड सी का फादर है। ठीक, A is the father of A, B और सी का पिता है। ठीक, B is the son of A but not C, मतलब बी जो है ए का पुत्र है पर सी जो है ए का पुत्र नहीं है। तो दोस्तों मान लो कि आप आपके पापा के दो बच्चे हैं, ठीक, आप और आपकी बहन, तो आपके पापा के आप क्या हुआ है पुत्र, बट आपकी बहन तो उनकी पुत्र नहीं होगी ना, पर उनकी उनके उसके लिए पापा तो वो भी लगेंगे ना, तो क्या होगी वो, उनकी क्या होगी, बेटी होगी। तो उसने पूछा है how is A related C related to A, ठीक है, तो सी क्या होगी, डॉटर होगी। यदि पिता का पिता के बच्चे हैं और वो पुत्र नहीं है तो दूसरा क्या है, उसका जेंडर क्या होगा, फीमेल होगी, मतलब वो पुत्री होगी। तो ये सी का आंसर, इसका आंसर क्या आ जाएगा, डॉटर, बेटी होगी उसकी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, find out the missing option in the series. दोस्तों जब भी आपको मैंने बताया, जब भी ऐसे सीरीज के क्वेश्चन आए सबसे पहले हम ए टू जेड सारी अल्फ़ाबेट्स लिख लेंगे ताकि क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ईजी हो जाएगा।
अब स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों ए टू जेड हमने अल्फ़ाबेटिकल अल्फ़ाबेट सारे लिख लिए हैं। तो देखिए फर्स्ट जो आपको एक्सप्रेशन दिया है ए सी ई जी, देखो ए सी ई जी मतलब ए के बाद छोड़ के बी, बी छोड़ा सी, सी के बाद डी छोड़ा ई। अब उसके बाद उसका जो प्रपोजिशन में दिया है B D F H, B D F H, मतलब जो अल्फ़ाबेट्स हमने बीच में छोड़े थे वो उसका प्रपोजिशन में आ गए। अब देखिए सेकंड हमको दिया है के एम ओ क्यू, तो देखिए कहाँ आता है के एम ओ क्यू, तो अब जो बीच में छोड़े हैं वो उसका आंसर हो जाएगा एल एन पी आर, तो एल एन पी आर हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। इस तरीके से दोस्तों अल्फ़ाबेट वाले क्वेश्चन आपको ऐसे सॉल्व करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ये सेम क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट में भी आया है दोस्तों, सिमिलर क्वेश्चन आया है, इसी टाइप का क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चंस में भी आया है। तो दे, देखिए दोस्तों यहाँ पे हमको सीरीज ढूंढना होती है, जैसे यहाँ देख सकते हैं ए बी फिर डैश है, सी ए बी बी फिर डैश है, फिर ए बी डैश है, फिर C A B B dash है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमको एक सीरीज ढूंढनी होगी, ठीक है। तो ए बी, ए बी के बाद यदि ए लगाऊंगा तो A B A C A B, फिर उसके बाद यदि सी लगाऊंगा तो वो सीरीज़ मेरी गड़बड़ हो जाएगी। तो हमें एक सीरीज़ ढूंढनी होती है। तो यहाँ जो सीरीज़ बन रही है A B B C, A B B C, फिर ए बी बी सी। तो देखिए तो ए बी पहले इसमें क्या आएगा बी सी, फिर ए बी बी सी, फिर ए बी बी सी, फिर ए बी बी सी। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा बी सी बी सी, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा 76। तो यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट है आपको ये रख रख के देखने पड़ेंगे दोस्तों, जितना आप इसका प्रैक्टिस करेंगे उतना जल्दी ये क्वेश्चन आप बना पाएंगे। नेक्स्ट सिमिलर क्वेश्चन आ गया डिजिट्स का, तो अब तो आपको तुरंत क्लिक हो गया होगा कि इनका सम करके देख लेते हैं। जैसे इनका सम 15 आ रहा है, five plus five plus five, इनका sum seven plus seven fourteen plus एक फिफ्टीन, और इनका sum nine plus two eleven plus four fifteen. तो अब 15 किसका आ रहा है, ये 12 आ रहा है, ये 17 आ रहा है, ये, अ, 16 आ रहा है, तो इसका 15 आ रहा है, एट प्लस फोर ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, find the missing number out of the given output. अब बहुत ध्यान से सुनना दोस्तों, यहाँ पे बोला गया है, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान से देखना, two is equal to ten, four is equal to twenty, eight is equal to forty, ठीक, मतलब two is equal to ten मतलब पाँच गुना हो गया, four is equal to twenty मतलब पाँच गुना हो गया, eight is equal to forty पाँच गुना हो गया, तो इलेवन पाँच गुना क्या हो जाएगा, फिफ्टी फाइव आंसर।
दस सेकेंड में आंसर दोस्तों, ठीक है। बस आपको उसको ऑब्जर्व करने की ज़रूरत है, उसके ट्रिक को ऑब्जर्व करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों, who is the present CEO of NITI Aayog. तो नीति आयोग का प्रेजेंट सीईओ जो है अमिताभ कांत जी है। अमिताभ कांत जी है जो प्रेजेंट सीईओ है नीति आयोग का। आपका इसका करंट अफेयर का क्वेश्चन था। Next, world's famous Khajuraho sculpture located. Khajuraho कहाँ है, खजुराहो की मूर्तियाँ कहाँ लोकेटेड है? तो ये मध्य प्रदेश में है। ये एमपी जीके का क्वेश्चन था, एमपी जीके का आपका ये क्वेश्चन था। Next, the famous rock garden is located in, rock garden किस सिटी में है? तो रॉक गार्डन चंडीगढ़ को जाना ही जाता है रॉक गार्डन के नाम से। रॉक गार्डन जो है वो बहुत फेमस है चंडीगढ़ का, तो चंडी रॉक गार्डन जो है वो चंडीगढ़ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, state the horrible Hornbill festival held every year. तो हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ होता है? हॉर्नबिल फेस्टिवल होता है दोस्तों नागालैंड में। नागालैंड में होता है आपका हॉर्नबिल फेस्टिवल। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन है, the first women from India to win a medal at Olympic. तो पहली वुमेन जिनको ओलंपिक में मेडल मिला था वो, वो जो थे वो थे करनाम मल्लेश्वरी, ठीक है। करनाम मल्लेश्वरी थे जो जिनको पहली बार ओलंपिक में, इंडियन वुमेन जिनको पहली बार ओलंपिक में मेडल मिला था। नेक्स्ट, तानस, Tansen Samman has been situated instituted by the government of, ठीक है। तो तानसेन समन सरकार किस सरकार ने स्थापित किया है? तो वो मध्य प्रदेश सरकार ने स्थापित किया है। ये भी एमपी जीके का आपका क्वेश्चन था। Which Indian state is having the longest coast line. सबसे कोस्टल लाइन का मतलब होता है जैसे ये ये इंडिया है, ठीक है, इधर भी समुद्र है, इधर भी समुद्र है, तो जिस, जिस राज्य से समुद्र की सीमा सबसे ज़्यादा है, ये सीमा, तो उसको कोस्टल एरिया बोलते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो है गुजरात, क्योंकि गुजरात दोस्तों, गुजरात इस तरीके से फैला हुआ है, तो ये जो पूरी सीमा है गुजरात की वो समुद्र से लगी हुई है, इसलिए गुजरात की जो लाइन है, कोस्टल लाइन की लंबाई है, वो सबसे ज़्यादा है। Next question, which is the highest gallantry award in Indian army. Indian army में सबसे बड़ा जो अवार्ड होता है वो परमवीर चक्र होता है। यह हम मूवीज़ में भी देखते हैं, हमने बहुत बार पढ़ा है। Paramvir Chakra is the highest gallantry award in the Indian army. Next question था दोस्तों, which Indian footballer has surpass Lionel Messi in international goal. तो लियोनेल मेसी को किस, uh, किसने आगे, आ, पीछे कर दिया, उनसे आगे कौन निकल गया? सुनील छेत्री। सुनील छेत्री उनसे आगे निकल गए हैं। नेक्स्ट दोस्तों, ये, ये क्वेश्चन आया था BCCI, as per BCCI is the captain team, captain of team India in one day international T twenty series against Sri Lanka in July 2021। तो ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन आ गया। तो शिखर धवन ने कैप्टनशिप की, कैप्टनशिप की थी T twenty series and one day international against Sri Lanka. Current affair का आपका ये क्वेश्चन आ गया दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has compose Indian official Olympic theme song for Tokyo Olympic. ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो मोहित चौहान ने कंपोज किया है इंडियन इंडियन थीम सॉन्ग है टोक्यो ओलंपिक के लिए जो कंपोज किया है वो मोहित चौहान ने कंपोज किया है। ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन आया। PM Modi inaugurate a Zen garden in which state on twenty seventh June? ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो गुजरात में जेन गार्डन का इनॉग्रेशन किया था किसने? पीएम नरेंद्र मोदी ने। India has signed a rail service agreement with which nation? तो नेपाल के साथ रेल सर्विस एग्रीमेंट इंडिया ने साइन किया था। ये जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, who is set to become the second Indian born women to fly to space after Kalpana Chawla? तो कल्पना चावला के बाद भारत में जन्मी हुई कौन सी दूसरी महिला थी जो अंतरिक्ष में गई थी? तो वो वो थी शिरीषा बंदला। शिरीषा बंदला थे जो अंतरिक्ष में गई थी आफ्टर कल्पना चावला। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the dearness allowance of the central government employ has been hiked to how much? तो डीए जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को डीए मिलता है जिसको बोलते हैं डियरनेस अलाउंस, वो जो बढ़ा के कितना कर दिया गया, वो कर दिया गया दोस्तों 28% कर दिया गया है for central government employ. Next question आया था जीके से, Serum Institute of India will begin manufacturing which among the following vaccine in India? तो सीरम इंस्टीट्यूट इंडिया में कौन सी वैक्सीन मैन्युफैक्चर करने वाला है? तो स्पुतनिक वी, स्पुतनिक वी का मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में करने वाला है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। ठीक है। Which smartphone maker, maker has become the world's second biggest smartphone brand in second quarter of 2021? यहाँ पर करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो Xiaomi, Xiaomi सबसे second, second world largest smartphone brand बन जाएगा in second quarter of 2021। Who launch the green Sohra afforestation campaign in Cherrapunji? तो अमित शाह ने लॉन्च किया था कौन सा? Green Sohra afforestation campaign. Afforestation मतलब वन वन वनीकरण, मतलब पेड़ों को लगाना। तो अमित शाह ने इस कैंपेन को राजू स्टार्ट किया था कहाँ पे? चेरापूंजी में। तो दोस्तों ये था सारे क्वेश्चंस जो सेकंड शिफ्ट में आए थे, जो थर्टी क्वेश्चंस थे जो आपके एक्स्ट्रा ऐड हुए हैं इस साल से सिलेबस में, हमने पूरा डिस्कस किया कैसे आपको सॉल्व करना है। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे की सारी अपडेट्स आपको मिलती रहे। बाकी दोस्तों जैसे ही कुछ नया अपडेट आता है रिगार्डिंग आपका रिजल्ट एंड आपका चैलेंज का आंसर्स मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। एंड बाकी अपना प्रिपरेशन जारी रखिए दोस्तों। All the best.